चले दोस्तों आगे हम आपके सब्सक्राइब वीडियो लेकर दोस्तों आज के वीडियो उन लोगों के लिए काफी मत्पूर वाला जो 15,000 के बजट में स्मार्ट टीवी खरीदने के लिए सोच रहे हैं आज का सब्सक्राइब आपको समझ में आ जाए कि कौन साब लेना चाहिए हाला कि अब अब बजट के साब से आप अपने साब से जो है आप टीवी खरीद सकते हैं तो आज का वीडियो दिबना स्किप किवा आगे तक बने रहीगा दोस्तों चलिए शुरुबात करते हैं नमस्का दोस्तों मैं अमन जैस्वाल और आप देख रहे हैं आपको चैनल टेक्वी टु दोस्तों शुवात के नित पहले आपसे गुजारी अगर आप हमारी चैनल में नए आये तो नीचे दिकर सब्सक्राइब बटन में दोस्तों प्रिकर करो बेल नोटिफिकेशन दबाले ना भूले ताकि हर दिन आप टेक्नलोगी जोडिवीजन नहीं नहीं वीडियो लिके साथ ही दोस्तों इस चैनल बहुत सारा गीवे कॉंटेस्ट भी चलता रहता है तो अगर आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब किया वह तो वीडियो में अप्लोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन मिले का और पाटिसिपर करके बहुत सब्सक्राइब आप जीब सकते हैं तो पहला जो स्मार्ट वीडियो निकल के आता है वह सामसंग कंपनी का जो 32 सिंस के स्मार्ट टीवी है इसके लावा दोस्तों इस तीवी के और कुछ खास बात यह कि इसमें आपको 20 वार्ट का आपको साउन और को देखने को बिल जागा साथ ही इसमें लेडी पैनल दिया उसके प्राइस होतों करीब आपको सारे पेरा से 14,000 का प्राइस आपको देखने को मिल जागा दोस्तों जितने भी आपको स्मार्ट टीवी और टीवी मैं बता रहा हूँ सारे का मेले डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया आप आपको जो भी पसंद आता है तो आप डिरिक आप सिर्फ Amazon में ही जाके आप चेकर हो सकता है फ्लिप कार्ट पर जाएंगे तो कुछ आपको पैसा जो है आपको बच भी सकता है तो जो भी मॉडल मैंने दिया वह तो से मॉडल जा प्लिपकार पर जाके आप चेक करें तो दोसे नंबर पर स्मार्ट टीवी अडिशन यह जो है 32 इंच का स्मार्ट टीवी है जिसकी कुछ स्पेसिफिकेशन में आपको बदा जाता हूं पहला जो इसमें IPS LED आपको पैनल देखने को मिल जाता है साथ ही इसमें दोस्तों आपको पीन एजडिया में पोर्ट मिलेगा रिफ्रेश रेट जो है 60 हर्ट का पर रिफ्रेश आपको आपको देखने को मिलागा साउंड फंक्शन में इसके लिए चैक कर सकते हैं तो मैंने जो अभी डिटिकेटेड जो मैंने आपके लिए एक वीडियो बनाए हुआ हुआ है कि आपको जो है कौन से टीवी खरीदना चाहिए आपको स्मार्ट टीवी खरीदें वक्यों किन सब बातों को ध्यान में रखना चाहिए उसका मैंने आई बटन में लिंक दे दिया वो भी आप हमारे वीडियो देख जाके चेक कर सकते हैं वो वीडियो देखने के बाद दोस्तों आपको काफी बदत मिलेगा स्मार्ट टीवी खरीजने बख जो आपको किन किन बातों को द्यान में रखना बहुत ही जरूरूरत है वो हमारे वीडियो जाके आप चेक कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों आपको बता दो कि होने के साथ है इसमें सारे गूगल का फीचर आपको दिखने को बिलेगा गूगल एसिस्टेंस के साथ-साथ गूगल के सारे गूगल की जितन साथ ही दोस्तों समार्ट मिल जाता है और इसमें आपको साउंड आटपुट मिल जाए का डॉल्बी ऑडियो sound के साथ जहां तक इसकी बाकी पीचर के बात करूँ दोस्तों इसका पैनल जो है काफी जो है बतलब फिंब पैनल है आपको LED पैनल दिया वह काफी तेन है और स्क और चीज और स्मार्ट इवी खास बात है कि इसके जो रिमोट है रिमोट कंट्रोल में ही आपको इतना भी फंक्शन आपको देखने को मिल जागा जैसे आपको यूट्यूब का फंक्शन प्राइम वीडियो होट स्टार का की मिल जाए गूगल प्ले का जो कि यह वो सारे आप को इसके रिमोट पर ही मिल जाता है उस्मार्ट इस ची बात है यो सबक hemen ठाइन हाँ उस मांडीक में ओर इंडी सबखे़ ज मैं और यो लेकिन ये जो हैस इस श्मार्ट इपाइड एंडरॉइन डोस्तों ये निफे बता आइ़ अपो कुछ इस पेसिटिएशन मैं आपको बता देता हो पहला जो है इस स्मार्ट ट्रीफाइब जिए क्या हुआ जिसमें आपको जो है जितने भी आप आप जो आपको डाउनलोड करना चाहते हैं वह सारे आप सकते हैं आप देख सकते हैं नेट्फ्लिक्स है यूट्यूब यह सारे चीज़ है आप इसमें स्मार्टीवी में आप देखेंगे चाहते हैं प्रो और यह जो है एक एंडॉड एडी टीवी है जिसमें आपको जो है पीचे मिल जाता है दो तो पहला जो है इसमें आपको 20W सांट आप मिल जाएगा डॉल्म टीजिसी अडी गेए सब्सक्राइब हो जितने डिवी नेट्प्लेग वीडियो जो भी आप डाउनलूड पनाब सारे चीज़ में कर सकते हैं जान तक इसके प्राइस का नम बात करत वो है करीब आपको 15,000 को प्राइस में आपको यह Amazon में देखने को मिल जागा दोस्तों यह जो छे आपको smart TV मैंने बता है अभी छे जो पसंद है वो मैं आपको एक TV आपको बताता हो जो मुझे पसंद है जो दोस्तों मुझे जो पसंद है वह मुझे समझ में आ रहा है वो है आपको अच्छा देखने को मिल जाता है साथ ही दोस्तों इससे मुझे 24 वाट का जो sound output मिल जागा दोस्तों बाकि जितने भी आपने देखा smart TV उसमें आपने देखा कि उसमें पहला जो है किसी में कुछ 10 वाट का sound output है लेकिन जो है sound output इसमें जो है आपको 24 वाट का sound output दिया आपको एक चीज़ और बता सकते इसके लावच को एक चीज़ और बताता है तो smart TV के साथ दोस्तों अगर आप sound बार अगर आप खरीते हैं तो आपको एक TV खरीदने का मजा कुछ अलगी होगा मतबशने का मज़ा कुछ अलग होगा पतले वाले जो पैनल होते हैं लेकिन आपको अगर लगाना ज़रूरत होता है तो दोस्तों मैंने साउंड बार को भी लेके जो कुछ अच्छा वीडियो बनाया हुआ और यह 15,000 के बजट में स्मार्ट टीवी इसके लावा भी दोस्तों आपको और भी कुछ जानका चाहिए स्मार्ट टीवी खरीदने को लेके आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाके मेरे से पूछ सकते हैं तो मिलता हूं दोस्तों कल नए वीडियो को साथ आज की वीडियो देवाद